Hello students, welcome to Doubtnut and welcome to your computer application class. बच्चों, तो मैं आपका टीचर आकर्ष गुप्ता, मैं आपको computer applications पढ़ाऊंगा। तो बच्चों आज हम लेक्चर लेके आए हैं जिसमें हम बात करेंगे Audio And Video Tag की HTML में क्या होता है। ठीक है, ये लेक्चर में हम थ्योरी प्लस प्रैक्टिकल भी देखेंगे। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि टर्म टू की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, टर्म टू का सिलेबस क्या है। तो अगर मैं बात करूं टर्म टू के अंदर जो यूनिट हमारी HTML सेकंड है, उसमें जो हमारा जो पहला टॉपिक है या बोलूं तो उसमें क्या है, embed audio and video in HTML। और सेकंड टॉपिक क्या है, create table using the tags, table बनानी है आपको HTML के अंदर। तो आज हम सबसे पहला टॉपिक कवर करेंगे, बट इस सिलेबस को भी डिस्कस कर लेते हैं कि क्या-क्या हमारे टर्म टू के अंदर आने वाला है। तो तीसरा टॉपिक हमारा क्या है, हाइपरलिंक्स, कि हमें HTML के अंदर लिंक्स क्रिएट करना सीखने हैं कि लिंक्स कैसे बनाते हैं। और जो हमारा लास्ट है ये इस, इस, सी एस एस, तो ये बच्चों हमारा ये एक पूरा चैप्टर है, ये कास्केडिंग स्टाइल शीट बोलते हैं इसको, शॉर्ट फॉर्म में सी एस एस बोलते हैं। तो ये एक चैप्टर है जिसके अंदर हम पढ़ेंगे कैसे अपने वेब पेजेस को स्टाइल किया जाता है। तो चलिए आज सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि जानेंगे कि वीडियो और ऑडियो को किस तरह से आप एम्बेड कर सकते हैं, किस तरह से HTML Page के अंदर लगा सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट भाई, embedding of audio and video element in HTML। देखिए कि हमने बात करी थी, हम आप सबने HTML का आपको पता है कि HTML जो भी लैंग्वेज है इसके अंदर सारे काम होते हैं टैग्स के थ्रू, क्योंकि आपको जो HTML programming, जो HTML markup language है वो वेब ब्राउजर के थ्रू क्या होता है, सिर्फ टैग्स ही समझता है वो। तो यहाँ भी अगर आपको ऑडियो और वीडियो अपने HTML Page या वेब पेज के अंदर लगाने हैं तो यहाँ भी आपको क्या करना पड़ेगा, ऑडियो और वीडियो टैग कुछ नाम के टैग हैं उनको यूज़ करना पड़ेगा। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से टैग यूज़ करना पड़ेगा और उन टैग्स की कुछ प्रॉपर्टीज़ भी होंगी, कुछ एट्रीब्यूट्स जिसे हम बोलते हैं, जो कि हर टैग को एक एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक देते हैं, एक एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक देते हैं। चलिए तो सबसे पहले मैं बात करूंगा कि embedding an audio in a web page, आप कैसे एक वेब पेज के अंदर एक ऑडियो लगा सकते हैं। तो बच्चों सबसे पहले देखिए यहाँ पे टैग जो है क्या होगा, वो ऑडियो टैग है हमारे लिए, जिसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, आप HTML के अंदर ऑडियो, HTML web page के अंदर ऑडियो यूज कर सकते हैं। इस तरह से सिंटैक्स लिखा है और आपको पता है कि HTML case sensitive language नहीं है, आप चाहो तो किस तरह, किसी भी तरह से आप लिख सकते हो, ऑडियो को इस तरह से भी यूज़ कर सकते हो लोअर केस के अंदर। तो ये ऑडियो टैग ही हमें क्या करेगा, हेल्प करेगा हमारे, हमारे पास जो भी मीडिया सोर्स है, इससे ऑडियो हमारा एक मीडिया सोर्स है, इसको हम अगर HTML web page के अंदर लगाना चाहते हैं तो ये ऑडियो टैग, और इसकी ओपनिंग भी होगी तो इसकी क्लोजिंग भी होगी, ठीक है, ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों होगा इस टैग का।
क्लियर? तो अभी हम देखेंगे किस तरह से हमें ऑडियो लगाना है। मैं पूरा सिंटेक्स के साथ, पूरा आउटपुट के साथ आपको एक्सप्लेन करूंगा, बट आपको अभी इतनी बात समझनी है कि ऑडियो टैग होगा हमारे पास जो कि क्या करेगा, which an audio can be embed in a web page, जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, वेब पेज में ऑडियो एम्बेड कर सकते हो। लाइक that कि ये देखिए हमारे पास एक छोटी सी पिक्चर है जिसमें मैंने ऐसे आपको ओवरव्यू देने के लिए, एग्जांपल देने के लिए मैंने ये पिक्चर का यूज़ किया है कि जिस तरह से ये हमारा ऑडियो फाइल है, जिस तरह से हमारा जो ऑडियो फाइल है, इसी तरह से आप अपने वेब पेज के अंदर ये ऑडियो फाइल इंक्लूड कर सकते हैं। क्योंकि आपने आज की आजकल देखा होगा, आजकल देखा होगा कि जो म्यूजिक जहां पे आप डाउनलोड करते हो जाके म्यूजिक या कोई ऑडियो डाउनलोड करते हो, उन वेबसाइट्स में वो ऑडियो कैसे इंसर्ट किया जाता है, कैसे एम्बेड किया जाता है, वो इन्हीं टैग के थ्रू एम्बेड किया जाता है, ऑडियो टैग के थ्रू। ठीक है, क्या होता है, जो भी सोर्स होता है, जो भी मीडिया होता है सबके पास पहले से वो डाउनलोडेड होता है या क्रिएटेड मीडिया होता है, उसको आपको सिर्फ क्या करना होता है, वेब पेजेस में एम्बेड करना होता है। तो वहां पे हम ऑडियो टैग का यूज करते हैं। चलिए तो देखिए यहाँ पे ऑडियो टैग का यूज करना है तो हमारे पास ये फाइल होनी भी चाहिए, क्योंकि हमें जो फाइल एम्बेड करनी वो फाइल हमारे पास एग्जिस्ट करनी चाहिए, तभी तो आप लगा पाओगे, फाइल कंप्लीट होनी चाहिए। अब उस फाइल को कैसे लगाना है, किस तरह लगाना है, मैं आपको वो बताऊंगा। तो हमारे पास एक और टैग आता है जिसका नाम है सोर्स टैग। ये सोर्स टैग हमें क्या हेल्प करेगा, ये सोर्स टैग हमें ये हेल्प करेगा, जो भी हमारे पास फाइल है, चाहे वो ऑडियो हो चाहे वीडियो हो, जो भी आपके मल्टीमीडिया फाइल्स हैं, आप उनको अपने वेब पेजेस के अंदर कैसे लगाओगे। जैसे कि मैंने आपको बताया ऑडियो टैग सिर्फ वो ऑडियो के लिए काम करेगा, और उसके अंदर हम एक टैग का यूज करेंगे जिसका नाम होगा, ऑडियो टैग के अंदर हम टैग का यूज करेंगे जिसका नाम होगा सोर्स टैग। सोर्स टैग क्या करेगा, उसके अंदर एक प्रॉपर्टी आएगी, एक एट्रीब्यूट आएगा आएगा एक एट्रीब्यूट आएगा। ये एट्रीब्यूट के अंदर जो भी होगा ये फाइल का पाथ होगा। जैसे कि आपको ऑडियो लगानी तो आपको ऑडियो का पाथ, जो ऑडियो की फाइल लोकेशन है आपके कंप्यूटर के अंदर जहां आपने सेव कर रखी है, वो पूरा पाथ, फाइल पाथ यहां पे आएगा, पूरा फाइल पाथ। क्लियर। और यहां टाइप है, टाइप आप सबको पता है, आप बहुत सारे लोग जानते हैं कि ऑडियो का भी फॉर्मेट होते हैं, ऑडियो के भी फॉर्मेट होते हैं। तो जिस फॉर्मेट के ऑडियो आप उस फॉर्मेट का टाइप यहाँ पे दे सकते हैं, क्योंकि वेब ब्राउजर वेब ब्राउजर को उस पर्टिकुलर ऑडियो फॉर्मेट्स को ही समझता है। आपको मैं उसको आगे चल के डिस्कस करूंगा कि कौन कौन से ऑडियो फॉर्मेट्स है जो कि सपोर्ट करते हैं वेब ब्राउजर्स। तो यहाँ पे एक टाइप, ये भी एट्रीब्यूट है, ये भी क्या है, एट्रीब्यूट है। तो एट्रीब्यूट वही चीज है कि जो एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक देते हैं किसी भी टैग को, ठीक है। तो यहाँ पे सोर्स टैग के सोर्स टैग को हम वीडियो के भी अंदर यूज करते हैं और ऑडियो के अंदर भी यूज करते हैं। मेन चीज क्या है हमारी यहाँ पे एसआरसी प्रॉपर्टी और एसआरसी एट्रीब्यूट, जो कि क्या करेगा, हमें फाइल का पाथ, आपकी फाइल चाहे ऑडियो हो चाहे वीडियो, हमें इसके डबल कोट्स के अंदर वो फाइल का पाथ लिखना है, ठीक है। उसको मैं बताऊंगा, प्रैक्टिकली बताऊंगा कि कैसे आप फाइल का पाथ निकाल सकते हैं और यहाँ पे उसको यूज कर सकते हैं।
ठीक, ये तो हो गई बात सोर्स टैग की कि क्या अब कैसे यूज करना है सोर्स टैग, चलिए देखते हैं, समझते हैं। तो देखिए ये मेरे पास एग्जाम्पल है, ये हमारे पास एक प्रैक्टिकली एग्जाम्पल है जिसका मैंने ये कोड लिखा है और हमें ये आउटपुट मिल रहा है। चलो मैं इस कोड को डिस्कस करता हूं आपके लिए। देखिए सबसे पहले यहां पे एक मेन प्रॉपर्टी है ऑडियो टैग की कंट्रोल, एक मेन प्रॉपर्टी है ऑडियो टैग की कंट्रोल, कंट्रोल्स। ये एट्रीब्यूट है किसका, ऑडियो टैग का एट्रीब्यूट है। अगर ये एट्रीब्यूट नहीं यूज करोगे आप ऑडियो टैग के अंदर कंट्रोल, तो क्या होगा कि आपका ऑडियो डिस्प्ले नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे ऑडियो डिस्प्ले हो रहा है वेब, वेब, वेब ब्राउजर पे, ये वेब पेज है हमारा, उस ये वेब ब्राउजर के अंदर हमने यूज किया हुआ है। तो ये कंट्रोल्स प्रॉपर्टी यूज करना जरूरी है ऑडियो टैग के साथ। हमेशा जब भी आप लगाओगे ऑडियो टैग उसके अंदर ये कंट्रोल्स जरूर लिखोगे। ये कंट्रोल्स लिखने से क्या होगा कि जितने भी ऑडियो टैग के कंट्रोल्स हैं, जैसे कंट्रोल्स क्या है हमारे, ये प्ले एंड पॉज, ये म्यूट एंड म्यूट करने का यहाँ पे ऑप्शन है, प्ले बैक स्पीड का, ठीक है। तो ये सारे कंट्रोल्स, अगर आप ये प्रॉपर्टी स्पेसिफाई नहीं करोगे तो ये कंट्रोल्स डिस्प्ले नहीं होंगे, ये ऑडियो डिस्प्ले नहीं होगा। तो आपको ये कंट्रोल एट्रीब्यूट हर बार जब भी आप ऑडियो टैग यूज़ करो आपको यूज़ करना है। फिर हमारे क्या करना है, फिर हमारे को ये करना है कि हमने सोर्स टैग का यूज़ किया है। यहाँ पे देखिए मैंने सोर्स टैग का यूज़ किया है, उसके अंदर ये प्रॉपर्टी एसआरसी और ये क्या है हमारा मीडिया फाइल है। जो भी फाइल है ऑडियो फाइल यूज कर रहे हैं तो हमने ऑडियो फाइल का पाथ, आप क्या करेंगे आपके कंप्यूटर के अंदर जो भी फाइल डाउनलोड करके रखी है आपने, जिस तरह का भी ऑडियो आप लगाना चाहते हैं उसका पाथ आप यहाँ पे देंगे, फाइल पाथ, ठीक है। और टाइप तो होगी, यहाँ मैंने MP3 लिख दिया है क्योंकि MP3 भी ऑडियो का टाइप होता है, आप सबने सुना हुआ है, सॉन्ग्स जो होते हैं वो MP3 में होते हैं, तो MP3 भी ऑडियो का टाइप होता है। और यहाँ पे मैंने ऑडियो टैग कर दिया है क्या, क्लोज, यहाँ पे हो गया है क्लोज। तो क्लोज करना जरूरी है, अगर क्लोज नहीं करोगे तो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा जो भी ऑडियो आपने एम्बेड किया है वेब पेज के अंदर, तो क्लोज करना जरूरी है। ये तो हो गया, मैंने यहां पे हेडिंग भी लिखी हुई है कोड विथ सोर्स टैग। दूसरा भी ऐसा एग्जांपल है, मैंने दो, आप कई सारे ऑडियो एम्बेड कर सकते हैं, आप मल्टीपल ऑडियो एम्बेड कर सकते हो अपने वेब पेजेस के अंदर, तो आप मल्टीपल ऑडियो टैग यूज कर सकते हो। तो मैंने एक और टैग यूज कर लिया है सेम उसी तरह से, सेम उसी तरह से। तो यहाँ पे देखिए आपके वेब पेज में जो दिख रहे हैं दो ऑडियो दिख रहे हैं, क्योंकि मैंने दो ऑडियो टैग्स यूज किए विद कंट्रोल प्रॉपर्टी। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो ये कोड है सोर्स टैग के साथ, क्योंकि सोर्स टैग मैंने यहां यूज किया है जो कि हमें हेल्प कर रहा है हमारे जो ऑडियो सोर्स है उसको एम्बेड करने में। अब ये एक तरीका है, ये एक टाइप है जिस तरह से हम ऑडियो टैग्स का यूज करके और जो अपने ऑडियो है उनको एम्बेड कर सकते हैं। एक और तरीका है जिसमें कि आपको सोर्स टैग का यूज नहीं करना पड़ेगा। चलिए उस तरीके को भी डिस्कस करते हैं। वो क्या है, यहां पे देखिए आप, मैंने क्या लिखा है, code without, code without source tag.
अब यहाँ पे क्या है कि मैंने सोर्स टैग का यूज नहीं किया, क्या काम फिर भी हो रहा है हमारा ऑडियो टैग का, तो मैंने सिर्फ क्या किया है, ऑडियो टैग के अंदर एसआरसी प्रॉपर्टी, एसआरसी प्रॉपर्टी का यूज किया है, एसआरसी प्रॉपर्टी का यूज किया, जिसके अंदर हमने क्या दे दिया है, फाइल का पाथ दे दिया है, फाइल का पाथ दे दिया है। और यहाँ पे कंट्रोल्स, कंट्रोल्स लगाना जरूरी है, ये एट्रीब्यूट लगाना जरूरी है हर बार। तो ये भी तरीका है, इस तरीके से भी आप अपने ऑडियो को यूज कर सकते हैं without using a source tag. Source tag हमने यहाँ यूज नहीं किया है, हमने यहाँ पे सोर्स एसआरसी प्रॉपर्टी यूज करी है, तो कहीं भी नहीं दिख रहा है हमको सोर्स टैग यहाँ पे, फिर भी आपका आउटपुट आ रहा है, फिर भी आपका आउटपुट आ रहा है। इस वाले सेकंड वाले में भी देख लीजिए, मैंने ऑडियो टैग को यूज किया है, इसके अंदर प्रॉपर्टी यूज करी है, ये फाइल पाथ है और टाइप ऑडियो MP3। Main चीज ये है, इंपॉर्टेंट चीज है, इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट है, मैं इंपॉर्टेंट मार्क कर देता हूं इसको। आपको ये नहीं भूलना है, हमेशा आपको ये यूज करना है। आप ऑडियो टैग के साथ डील करें या आप वीडियो टैग के साथ डील करें, तो आपको हमेशा डील कर, इसको राइट करना है। और यहां पे क्लोज कर देंगे, यहां पे सिंपल क्लोज कर देंगे, ठीक। और देखिए सिंपल आपको पता है कि HTML का जो बॉडी होता है वो किस तरह से डिजाइन होता है। HTML web page, HTML की जब कोडिंग करते हो तो इसमें भी वही काम होगा। HTML open करेंगे, बॉडी ओपन करेंगे, आप हेड टाइटल यूज करना चाहते हो वो कर सकते हो, वो आप पे डिपेंड करता है, ऑप्शनल है। मैं नहीं, मैंने यहाँ यूज नहीं किया है। और मैंने HTML open किया, बॉडी ओपन किया, तो सब कुछ बॉडी टैग के अंदर डिफाइन करते हैं। हमने ये टर्म वन के अंदर पढ़ लिया था कि सब कुछ जो भी टैग्स होते हैं वो बॉडी टैग के अंदर डिफाइन होते हैं। और लास्ट में मैंने बॉडी और HTML कर दिया क्लोज। क्लियर? तो दोनों तरह के कोड देख लिए, दोनों तरह से हमें ऑडियो एम्बेड कर सकते हैं भाई, with source tag, without source tag. तो जिस तरह को आपको भी सही लगे, बट आपको दोनों तरीके ही याद रखने हैं, दोनों तरीके से ही पूछा जा सकता है, क्वेश्चंस बन सकते हैं। और चलिए तो अब बात करते हैं, अब हम बात करते हैं ऑडियो टैग के एट्रीब्यूट्स की, कि क्या एट्रीब्यूट्स ऑडियो टैग के होते हैं, क्योंकि हर टैग के HTML के अंदर एक एट्रीब्यूट्स होते हैं जो कि उनको एडिशनल कैरेक्टरिस्टिक प्रोवाइड करते हैं। यहां पे हमारे पास पांच एट्रीब्यूट्स हैं ऑडियो टैग के, इंपॉर्टेंट्स हैं, सारे इंपॉर्टेंट्स हैं। सबसे पहला एट्रीब्यूट क्या है, ऑटो प्ले। ये ऑटो प्ले क्या है कि जैसे कि आप लेट सपोज आपने HTML Page बनाया और आपने उसको वेब ब्राउजर पर रन किया, जैसे ही रन किया, उसको ओपन किया, तो क्या होगा, आपका मीडिया जो ऑडियो आपने यूज किया है वो ऑटो प्ले होगा, स्टार्ट हो जाएगा प्ले होना। बट ये फीचर, ये प्रॉपर्टीज कई सारे ब्राउजर्स में सपोर्ट नहीं करती, कई सारे ब्राउजर्स में सपोर्ट नहीं करती। तो इस प्रॉपर्टी का ये क्या है कि as soon as page load होगा, जैसे पेज लोड होगा वैसे ही ऑडियो प्ले हो जाएगा। यहां पे ये बात लिखी ऑटो प्ले, और इसको यूज कहां करना है, ऑडियो टैग के अंदर ही। ऑडियो टैग लिखा है आपने। <clears throat> ऑडियो टैग के अंदर जैसे कंट्रोल्स लिखे हैं, कंट्रोल्स लिखे हैं आपने, आपको उसी के अंदर ऑटो प्ले भी लिख देना है। बट ये प्रॉपर्टी हर जगह वर्क नहीं करती, ठीक है, ऑडियो टैग के अंदर ही यूज करोगे आप। तो यहां पे लिखा specify that the audio will start playing as soon as it's ready. जैसे ही वो रेडी हो जाएगी, मतलब जैसे ही पेज लोड होगा वो ऑडियो ऑटोमेटिक रन कर जाएगी, मतलब प्ले हो जाएगी। जैसे आपका पेज लोड होगा html का वेब ब्राउजर पे, वैसे ही ऑडियो प्ले हो जाएगी अगर आप ये प्रॉपर्टीज यूज कर रहे हो तो ऑडियो ऑटो प्ले। दूसरी क्या आती है, कंट्रोल्स, जो अभी मैंने बताई कि कंट्रोल्स क्या स्पेसिफाई करती है कि जो भी ऑडियो, जो भी ऑडियो है उसके सारे कंट्रोल्स आपको डिस्प्ले हो, आपको पता चले वहां पे। अगर कंट्रोल्स प्रॉपर्टी आप नहीं यूज करोगे तो आपका ऑडियो डिस्प्ले नहीं होगा वेब पेज पे, ठीक है। और वो कंट्रोल भी देती है कि आप उसको प्ले, पॉज, म्यूट, अनम्यूट कर सकते हैं। तो यही बात बोली है यहाँ पे कि स्पेसिफाइड that कि audio control should be displayed, जो भी कंट्रोल से ऑडियो के वो डिस्प्ले होने चाहिए, such as play, pause, button etcetera, ठीक है। तो वहां पे ऑप्शंस होते हैं, म्यूट अनम्यूट के भी होते हैं, प्लेबैक स्पीड के भी होते हैं और प्ले एंड पॉज के भी होते हैं। तो ये सारी प्रॉपर्टीज इसी तरह से ऑडियो टैग के अंदर यूज हो रही है, जैसे कंट्रोल्स, ऑटो प्ले, लूप। अब ये लूप प्रॉपर्टी क्या है कि लेट सपोज आपका क्या है, आपने मीडिया प्ले कर दिया, आप चाहते हो कि आपका मीडिया प्ले होता रहे, आपने एक बार प्ले करके छोड़ दिया, जब मीडिया खत्म हुआ फिर प्ले हो जाए, अगेन एंड अगेन वो प्ले होता रहे। तो लूप का मतलब क्या होता है, बार बार होना कोई चीज, आइट्रेट करना, ठीक है, चीजों को रिपीट करना। तो वहां पे आप चाहते हो कि अगर आपका मीडिया जो ऑडियो है वो वेब पेज के अंदर रिपीट करता रहे, तो आप यहाँ पे लूप प्रॉपर्टी का यूज कर सकते हैं ऑडियो टैग के अंदर। तो यहाँ ये बात लिखा है कि specify that audio will will start over again every time is finished. मतलब जैसे कि लेट सपोज हमारे पास वन मिनट का ऑडियो है, आपने वन मिनट का ऑडियो अपने वेब पेज के अंदर एम्बेड कर रखा है, तो क्या होगा कि वो आफ्टर वन मिनट, जब वो वन मिनट बाद कंप्लीट हो जाएगा फिर से वो स्टार्ट हो जाएगा, जब टाइम खत्म होगा फिर से स्टार्ट हो जाएगा। तो वो लूप प्रॉपर्टी के थ्रू ये काम हम कर सकते हैं। कहाँ यूज करना है, सेम इसके ऑडियो टैग के अंदर ही यूज करना है, यहां पे ही लिखना है, जहां पे आप ऑडियो टैग को डिफाइन करोगे उसके अंदर ही ये प्रॉपर्टीज को यूज करोगे। प्रीलोड, <clears throat> ये इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, इसको समझना है हमें। देखिए प्रीलोड प्रॉपर्टी का मतलब क्या होता है कि यहां पे अगर आपने वेब पेज के अंदर ऑडियो लगाया है तो क्या अगर जैसे ही आपका वेब पेज लोड हुआ वेब ब्राउजर के ऊपर, तो क्या आपका ऑडियो उस टाइम पर लोड होगा या जब आप प्ले करोगे तब लोड होगा। तो प्रीलोड प्रॉपर्टी में एक वैल्यू होती है, अगर आपने लिख दिया ऑटोमेटिक, क्या है, अगर आपने प्रीलोड वैल्यू डिफाइन नहीं करी है तो बाय डिफॉल्ट जब आपका वेब पेज लोड होगा तो आपका ऑडियो भी साथ में लोड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, साथ में लोड हो जाएगा, ठीक है, जिसको आप प्ले कर सकते हो। बट आपने क्या किया, आपने एक बात एक इस तरह से आपने लिखा ऑडियो आपने ऐसे स्पेसिफाई किया ऑडियो कंट्रोल्स, कंट्रोल्स और प्रीलोड, प्रीलोड की वैल्यू दे दी नन। आपने क्या दे दी, नन दे दी। It means क्या होगा कि जब पेज लोड होगा तब हमारा ऑडियो लोड नहीं होगा, जब आप प्ले बटन पॉज करोगे तब हमारा ऑडियो लोड होगा, then play होगा। उसका डिफरेंस कैसे पता चलेगा, वो प्रैक्टिकल में पता चलेगा कि प्री लोड में क्या डिफरेंस है और प्री लोड नन में क्या डिफरेंस है। प्री लोड में यह डिफरेंस है कि जब आपका वेब ब्राउजर पे, वेब ब्राउजर पे जो वेब पेज जिसमें आपने एम्बेड कर रखा है वो लोड होगा तो आपका मीडिया लोड हो जाएगा। बट अगर आपने ये चीज यूज करी है कि ऑडियो कंट्रोल्स के अंदर प्री लोड की वैल्यू दे दी है नन, तो it means आपका मीडिया तब लोड होगा जब आप उस पर प्ले बटन करोगे, तब उसके लोड होगा, तब आप उसको प्ले कर पाओगे। तो प्रैक्टिकली में ये आपकी चीजें ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, आपको डिफरेंस समझ में आ जाएगा। <clears throat> और एसआरसी, एसआरसी भी ऑडियो टैग की प्रॉपर्टी है, जिसमें हम क्या करते हैं, यूआरएल डालते हैं, मतलब फाइल का पाथ डालते हैं, फाइल की लोकेशन, जो कि जिस, जिसको आपको अपने वेब पेज के अंदर ऑडियो को एम्बेड करना होता है। तो ये है ऑडियो टैग की प्रॉपर्टीज, क्लियर, सारे इंपॉर्टेंट है। और ऑटो प्ले की बात बोलूं तो ऑटो प्ले कई सारे ब्राउजर्स के अंदर सपोर्ट नहीं करती, बट होती है ये प्रॉपर्टी। जैसे ही वेब पेज लोड होता है तो आपका वो प्ले हो जाता है। चलिए नेक्स्ट, ऑडियो फॉर्मेट। कितने ऑडियो फॉर्मेट HTML के अंदर सपोर्ट होते हैं, कितने वेब ब्राउजर्स कौन कौन से ऑडियो फॉर्मेट सपोर्ट करते हैं, तो यहाँ पे तीन है, there are three audio formats, MP three, wave, OGG. ये क्या है, आपकी ऑडियो फाइल्स के टाइप हैं, उनके फॉर्मेट हैं, जो कि आपके वेब ब्राउजर जिन पे आपको आप वेब पेजेस रन करते हो, HTML पेजेस रन करते हो, वहां पे इन तरह के ऑडियोज को सपोर्ट किया जाता है। ये तीनों याद रख सकते हैं आप। ये मैंने चार्ट बनाया है, ये कौन से ब्राउजर से, ये ब्राउजर्स के नेम है, ये सारे आपने पढ़े हुए हैं, Edge, IE, Internet Explorer, Chrome, Firefox, Safari, Opera. तो एम पी थ्री फॉर्मेट सब सपोर्ट करते हैं, यस यस लिखा है। वेव फॉर्मेट सब सपोर्ट करते हैं, यस यस लिखा है। और ओजीजी फॉर्मेट सब सपोर्ट करते हैं, बस सफारी ब्राउजर सपोर्ट नहीं करता। जो सफारी किसने बनाया है, सफारी ब्राउजर आपको पता है कि जो एप्पल के सिस्टम से, जैसे इसमें मैक ओएस, आईओएस में, वहाँ पे ये ब्राउज़र आपको मिलता है। तो ये सपोर्ट नहीं करता है, तो सारे ब्राउज़र सारे फॉर्मेट्स को सपोर्ट करते हैं। तो ये आप याद रखना है आपको, क्लियर। चलिए, तो ये तो ऑडियो, ऑडियो की बात। अब चलते हैं वीडियो। वीडियो कैसे एम्बेड करते हैं, सिंपल है, जैसे आपने ऑडियो समझ लिया वैसे हमारे यहाँ पे वीडियो भी है। बस आपको वीडियो एम्बेड करने के लिए वीडियो फाइल चाहिए होगी, कुछ नहीं करना है, सेम चीजें होंगी, बस टैग के नाम चेंज होंगे। यहाँ पे वहाँ वीडियो था, यहाँ ऑडियो था, यहाँ पे क्या है, Video Tag है। और Video Tag की कुछ और प्रॉपर्टीज होती हैं कि जैसे कि हाइट एंड विड्थ, जिसके थ्रू आप Video Tag की वीडियो को अपने इमेज, अपने वेब पेज के अंदर आप उसकी हाइट एंड विड्थ भी स्पेसिफाई कर सकते हैं।
तो आपको सिंपली यहाँ भी वही तरीका है कि यहाँ पे भी आप वीडियो सोर्स कोड के सोर्स टैग के साथ या सोर्स टैग के विदाउट भी आप यूज कर सकते हैं। तो मैंने जैसे ऑडियो के अंदर यूज किया था वैसे ही वीडियो के अंदर भी है, बस आपको ऑडियो की जगह Video Tag का यूज करना है और उसी वही तरीका है जिस तरह से आपने यहाँ फाइल पास की थी। सोर्स टैग के अंदर एसआरसी और वीडियो फाइल जो आपके कंप्यूटर के अंदर सेव है, जिस तरह का वीडियो आप इसको एम्बेड करना चाहते हो उसका फाइल पाथ आपको यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा। और भी इसमें भी कंट्रोल्स, कंट्रोल एट्रीब्यूट होना जरूरी है और वीडियो के अंदर भी कंट्रोल एट्रीब्यूट होना ज़रूरी है, क्योंकि वीडियो भी प्ले पॉज और कंट्रोल करने के लिए आपको ये कंट्रोल्स होना ज़रूरी है। बट वीडियो में एक चीज़ है कि दो प्रॉपर्टीज और एक्स्ट्रा हो जाती हैं, width and height. Width and height, जिससे कि आप अपने और वीडियो का size HTML web page में स्पेसिफाई कर सकते हैं कितने साइज का आपको अपना वीडियो रखना है, और ये प्रॉपर्टीज यूज कहाँ करनी है, Video Tag के अंदर। क्लियर? तो यहाँ पे आप सोर्स टैग का यूज करके कर रहे हो, आप विदाउट सोर्स टैग का भी यूज कर सकते हो। आप सीधे क्या करोगे, एसआरसी प्रॉपर्टी को और Video Tag के अंदर यूज कर दोगे, Video Tag के अंदर यूज कर दोगे। तो ये भी एक एग्जाम्पल है, ये भी एक पूरा एग्जाम्पल है एक Video Tag को, एक वीडियो को वेब पेज के अंदर एम्बेड करने का। क्लियर? चलिए, तो I think ये क्लियर होगा। सेम आप यहाँ पे भी सोर्स टैग यूज कर सकते हो, नहीं कर सकते हो, वो भी डिपेंड करता है कैसे आपको करना है, बट मैंने बताना है कि सोर्स टैग यूज करके भी और नहीं करके भी। चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं। इस तरह सा, इस तरह से, इस तरह से आपका क्या होगा, वेब पेज पे आपका वीडियो डिस्प्ले होगा। देखिए ये सारे कंट्रोल्स हैं, ये देखिए ये प्ले एंड पॉज का कंट्रोल है, म्यूट अनम्यूट का कंट्रोल है, फुल स्क्रीन कर सकते हैं आप यहाँ से, ठीक है, ये सारे कंट्रोल्स हो। तो इस तरह से आपका वीडियो डिस्प्ले होगा जब आप Video Tag को यूज करके और जो फाइल पाथ है उसको यूज करोगे। तो इस तरह से मैंने ये आउटपुट दिखाया, ये हमारा आउटपुट है, ठीक है, ये रिजल्ट है हमारा। तो आप देखो, तो I think clear होगा ये बात। सिंपल है, Audio Video Tag कुछ भी नहीं है, सेम प्रॉपर्टीज होती है, बस Video Tag के अंदर दो तीन प्रॉपर्टीज बढ़ जाती हैं, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं। चलिए एट्रीब्यूट्स क्या है Video Tag के? भाई एट्रीब्यूट सेम है, वही एसआरसी जो कि क्या करेगा, फाइल के पाथ को सेट करेगा। फाइल के पाथ को, जो भी फाइल आपको Video Tag वीडियो की यूज करनी है, आप एसआरसी के अंदर उसका पाथ यूज करेंगे। विथ, विथ क्या करेगा, set the width of the video, video की विथ सेट कर देगा। हाइट सेट करेगा, विथ वीडियो की हाइट भी सेट कर देगा। ये सारे किसके पार्ट हैं, Video Tag की प्रॉपर्टीज, इनको Video Tag के अंदर लिखना है। यहाँ भी ऑटो प्ले वाला ही चीज है कि भाई जब पेज लोड होगा तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, आपका वीडियो प्ले हो जाएगा। जैसे भी पेज लोड होगा तो आपका ऑटोमेटिकली वीडियो प्ले हो जाएगा। क्लियर? लूप है यहाँ पे कि आप चाहते हो कि आपका वीडियो स्टार्ट अगेन हो, मतलब एक बार फिनिश हो जाए टाइम फिर से स्टार्ट हो जाए, टाइम फिनिश हो जाए फिर से स्टार्ट हो जाए, फिर से वही लूप प्रॉपर्टी, उसको भी आप Video Tag के अंदर ही यूज करेंगे। म्यूटेड, म्यूटेड, म्यूटेड प्रॉपर्टी से क्या होगा कि आप क्या कर सकते हैं, आप अपने वीडियो का ऑडियो म्यूट कर सकते हैं। जैसे ही पेज लोड हो वहां पे तो क्या आएगा, ऐसा स्पीकर वाला सिंबल होता है, ठीक है, <clears throat> ऐसे सिंबल होता है स्पीकर का, ठीक है, तो म्यूट हो जाएगा ऐसे करके, ऐसे म्यूट करके सिंबल बन जाएगा जब अगर आप म्यूटेड प्रॉपर्टी वीडियो टैग के अंदर यूज करोगे। और सेम फॉर that भी है, ऑडियो के लिए भी ये प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं आप, ऑडियो के लिए भी ये प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं म्यूटेड, ठीक है, म्यूटेड प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं आप कि भाई आपको अगर चाहते हो कि पेज लोड है और आपका ऑडियो म्यूट हो, आप उसको अनम्यूट भी कर सकते हैं, आप उसको अनम्यूट भी कर सकते हैं, बट ये म्यूटेड प्रॉपर्टी यूज करने से क्या होगा कि जो आपका सिंबल है म्यूट अनम्यूट का वो म्यूट हो जाएगा, ऐसे क्रॉस हो जाएगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपका ऑडियो या वीडियो म्यूट है। यहाँ पे एक और एक्स्ट्रा प्रॉपर्टी आती है पोस्टर। Let suppose आपने ये देखा है, यूट्यूब पे देखा है आपने कि जब आप कोई वीडियो प्ले करते हो तो उससे पहले उसके ऊपर पोस्टर दिखाई देता है, आपको दिखता है थंबनेल जिसे बोलते हैं हम। तो आप ये पोस्टर प्रॉपर्टी यूज करके, पोस्टर प्रॉपर्टी यूज करके आप थंबनेल भी लगा सकते हो अपने वीडियो के में, मतलब वीडियो जब प्ले करने से पहले वीडियो पे एक कवर इमेज दिखे, वीडियो प्ले करने से पहले वो एक कवर इमेज दिखे, जैसे यूट्यूब पे दिखती है कई सारे वीडियोस के ऊपर कवर इमेज होती है, जब आप उसको प्ले करते हो तब वीडियो स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे पोस्टर प्रॉपर्टी है, उस पोस्टर प्रॉपर्टी के अंदर क्या कर सकते हो आप कि उस पोस्टर प्रॉपर्टी के अंदर आप सिर्फ क्या करो, जो भी इमेज, जो भी कवर इमेज आपको लगानी है वो आपके पास होनी चाहिए और उसका सेम फाइल पाथ, फाइल का लोकेशन इसमें दे देना है आपको, सोर्स दे देना है फाइल का, तो आपका वो पोस्टर वाली प्रॉपर्टी वर्क कर जाएगी। आपको यूज कहाँ करना है, Video Tag के अंदर, ठीक। Preload, loads video as we defined, मतलब कि जैसे ही प्रीलोड का क्या सेम चीज है कि भाई जैसे ही वेब ब्राउजर आपका लोड होगा, पे वेब पेज लोड होगा वेब ब्राउजर पे, तो वैसे ही आपका वीडियो लोड हो जाएगा। अगर आप प्रीलोड को नन कर दोगे तो it means जब आप प्ले करोगे, मतलब आप क्लिक करोगे तब आपका वीडियो या ऑडियो लोड होगा, पहले से लोड नहीं होगा। जब आप बटन पे प्रेस करोगे, क्लिक करोगे, तब वो काम होगा, ठीक है। तो इसमें दो एक्स्ट्रा तीन प्रॉपर्टी आ गई, हाइट विड्थ आ गई, एक म्यूटेड थी, म्यूटेड थी वहां पे भी थी, ठीक है, ऑडियो को भी म्यूट कर सकते हैं आप। पोस्टर, पोस्टर एक नई प्रॉपर्टी आ गई जो कि सिर्फ किसकी प्रॉपर्टी है, Video Tag की प्रॉपर्टी है। चलिए अब वीडियो के भी फॉर्मेट है, क्या है, वीडियो के भी फॉर्मेट है, M P four, web, M O G G, ये भी वीडियो के फॉर्मेट है। कौन कौन सा ब्राउजर सपोर्ट करता है ये भी हम देख लेते हैं। देखिए सारे ब्राउजर्स के नेम है, सारे ब्राउजर्स, सफारी नहीं सपोर्ट करता ओजीजी को, बाकी सारे वीडियो फॉर्मेट्स को वेब ब्राउजर सपोर्ट करते हैं। तो आपको ये फॉर्मेट्स भी याद रखने के, एम पी फोर पता है आपको, एम पी थ्री ऑडियो का फॉर्मेट होता है जो मोस्ट कॉमन फॉर्मेट है, और एम पी फोर वीडियो का फॉर्मेट होता है जो कि मोस्ट कॉमन है।
क्लियर? किसी फाइल के आगे डॉट एम पी फोर लिखा है तो it means वो वीडियो फाइल होगी, और किसी फाइल के आगे डॉट एम पी थ्री लिखा है उस मीन्स वो ऑडियो फाइल होगी। क्लियर? तो ये था हमारा Audio Video Tag। चलिए अब चलते हैं प्रैक्टिकल पे। Let's get practical. तो प्रैक्टिकल पे चलते हैं। चलो स्टूडेंट्स रेडी हो जाओ प्रैक्टिकल के लिए।
तो स्टूडेंट्स ये हमारा कोड है जिसमें मैंने ऑडियो और वीडियो टैग को यूज़ किया हुआ है। तो समझते हैं इस कोड को। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो तरीके से मैंने आपको बताया कि आप ऑडियो को दो वे से लगा सकते हो, एक विद सोर्स कोड एक विदाउट सोर्स कोड। तो मैंने दोनों ही सिंटेक्स को, दोनों ही कोड को यूज़ किया है। इसी तरह से हमने वीडियो टैग को भी इस कोड के अंदर यूज़ किया है, with source tag and without source tag. तो देखिए आप इसमें यहाँ पे मैंने पहले वाला जो ऑडियो है उसमें क्या-क्या किया हुआ है, मैंने देखिए ऑडियो टैग यूज़ किया है, कंट्रोल्स प्रॉपर्टी यूज़ की है, एट्रीब्यूट यूज़ किया है। अगर आप कंट्रोल्स एट्रीब्यूट यूज़ नहीं करोगे तो आप जब आ, इस पेज को रन करोगे, HTML web page को रन करोगे अपने ब्राउज़र पे, तो आपको ऑडियो नहीं दिखाई देगा। ठीक है, तो कंट्रोल्स लगाना ज़रूरी है, बिना कंट्रोल्स के कोई भी काम नहीं होगा। फिर मैंने म्यूटेड प्रॉपर्टी को यूज़ किया है। It means कि अगर जब आप पेज लोड होगा तो आपका ऑडियो म्यूट होगा, पहले से ही म्यूट होगा, आप उसको अनम्यूट म्यूट कर सकते हैं। और प्री लोड मीन्स कि प्री लोड प्रॉपर्टी मैंने ये बताई थी कि आप जब वेब ब्राउज़र, जब आप वेब ब्राउज़र पे पहली बार जब पेज रन करेंगे, जब लोड होगा हमारा, तो आपका ऑडियो उस टाइम लोड होगा या आपका ऑडियो प्ले बटन दबाने के बाद या क्लिक करने के बाद लोड होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या है कि यहाँ पे प्री लोड मैंने नन कर रखा है, प्री लोड को वैल्यू दे रखी है नन, कि जिसके थ्रू क्या होगा बेटा, कि जिसके थ्रू जब आप पेज लोड होगा, हमारा वेब पेज लोड होगा वेब ब्राउजर पे, तो आपका ऑडियो पहले से लोड नहीं होगा। जब आप प्ले बटन प्रेस करोगे, क्लिक करोगे, तो जब वो लोड होगा। तो यहाँ पे है ये सारी प्रॉपर्टीज़। और मैंने ये पहले वाले लाइन में देखिए सोर्स टैग का यूज़ किया हुआ है, सोर्स टैग का यूज़ किया हुआ है, उसके अंदर फाइल का पाथ दे दिया है मैंने, फाइल का पाथ दे दिया है, और यहाँ पे मैंने ऑडियो क्लोज कर दिया है। इसी तरह से मैंने सेकंड वाले में क्या किया है, मैंने सेकंड वाले में सोर्स टैग का यूज़ नहीं किया है, ऑडियो के अंदर मैंने एसआरसी प्रॉपर्टी यूज़ की है जिसके थ्रू हम फाइल का पाथ दे रहे हैं, और यहाँ पे लास्ट में मैंने कंट्रोल्स, तो कंट्रोल्स यूज़ करना ज़रूरी है। और नेक्स्ट ये हमारा ऑडियो यहाँ पे क्लोज। इसी तरह से मैंने वीडियोज़ के लिए किया है कि वीडियोज़ में कंट्रोल्स लगाया है, हाइट एंड विड्थ भी दी है वीडियो की मैंने, ये सभी प्रॉपर्टी है। यहाँ भी मैंने म्यूटेड प्रॉपर्टी का यूज़ किया हुआ है कि आप अपने ऑडियो वीडियो को म्यूट कर सकते हैं। और इसमें भी मैंने सेकंड आपको क्या किया हुआ है, यहाँ पे भी मैंने सोर्स टैग का यूज़ कर रखा है, ठीक है, ये विद सोर्स कोड है और ये वाला सिंटेक्स विदाउट सोर्स कोड है। तो ये हमारा पूरा कोड है। तो चलिए इसको देखते हैं, इसको मैं रन करके देखता हूँ। तो मैंने इसको रन किया हुआ है, तो ये देखिए हमारा कुछ ऐसा आउटपुट हमें मिल रहा है। ये आउटपुट है कि यहाँ पे दो ऑडियो हैं और सारी प्रॉपर्टीज़ हमने यूज़ करी हैं। अगर मैं इसको रिफ्रेश करके देखूँ, आपको मैं रिफ्रेश करूँ तो देखो यहाँ पे अभी ऊपर फर्स्ट वाले में देखो यहाँ पे ऑडियो लोड नहीं हुआ है, नीचे ऑडियो लोड हो चुका है। देखो टाइमिंग नहीं आ रही, ऊपर जीरो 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 आ रहा है अभी, तो इसीलिए मैंने प्री लोड नन कर रखा है और इसको म्यूट भी कर रखा है, तो ये म्यूट हो गया है।
ठीक है। और सेकंड वाले में देखो ये टाइमिंग लोड हो चुका है, मतलब सेकंड वाला ये बता रहा है कि ये ऑडियो लोड है प्ले करने की। अब फर्स्ट वाले को जब आप प्ले करोगे, जब आप प्ले करोगे तब क्या होगा, लोड होगा। अब ये लोड हुआ है क्योंकि अब टाइमिंग चेंज हो गई है, ठीक है। और म्यूट है तो आप म्यूट अनम्यूट कर सकते हो उसको, ये प्रॉपर्टीज यूज़ करी, हमने अनम्यूट कर दिया फिर म्यूट कर दिया। ऐसे ही सेकंड वाला है, सेकंड भी टैग लगा दिया है हमने ऑडियो का। और देखिए ये वीडियो, वीडियो भी मैंने म्यूट कर रखा है, ये देखिए यहाँ पे, और हाइट भी दे रखी है तो वीडियो का साइज देखिए आप, और प्ले करेंगे तो वीडियो प्ले हो जाएगी आपकी, वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी, देखिए हो रही है, ठीक है, क्लियर। तो ये है। और ऐसे मैंने एक और वीडियो लगा रखी है, एक और वीडियो लगा रखी है जिसके मैंने हाइट वाइट नहीं दे रखी है, तो उसने बाय डिफ़ॉल्ट कवर कर रखा है। तो ये देखो मैं प्ले करूँगा तो ये प्ले हो जाएगा। इसको म्यूट अनम्यूट कर सकता हूँ मैं, ठीक है, प्ले बैक स्पीड, ये सब चीज़ें कर सकता हूँ। तो ये हमारा ऑडियो और वीडियो टैग इस तरह से यूज़ होता है। हम इस तरह से अपने HTML Page या वेब पेज के अंदर ऑडियो और वीडियो टैग के थ्रू हम एम्बेड कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे ये वीडियो प्ले चल रहा है, यहाँ पे ये वीडियो है, आप कोई भी वीडियो लगा सकते हैं, किसी भी तरह का वीडियो हो, ठीक है। चलिए तो समझ आ गया होगा। एक बार और सोर्स कोड देख लेते हैं। किसी को ये प्रॉब्लम है कि ये पाथ कहाँ से आएगा, तो मैं ये बता देना चाहता हूँ आपको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि भाई ये जो पाथ है, ये पाथ और जो भी आप इसमें ऑडियो वीडियो यूज़ कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है कि जो आपकी HTML file है, जो जिस फाइल को आप वेब बेस्ड वेब ब्राउज़र पे ओपन करोगे, वो फाइल और आपके जो ऑडियो वीडियो आप जो यहाँ यूज़ कर रहे हो उसको एक ही लोकेशन पे रखना है। जैसे कि देखिए मैंने रखा हुआ है, जैसे कि मैंने रखा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे जाता हूँ मैं, तो देखिए मैंने यहाँ पे अपने ऑडियो और वीडियो को, जो हमारी ये HTML file है टॉप वाली, ये हमारी HTML file है, और बाकी जो भी मैं ऑडियो वीडियो यूज़ कर रहा हूँ मैंने इनको यहाँ पे एक सेम फोल्डर के अंदर रखा हुआ है। अगर आप सेम फोल्डर के अंदर नहीं रखेंगे तो मे बी समथिंग कोई प्रॉब्लम अराइज हो सकती है, क्योंकि आपका ऑडियो और वो वीडियो डिस्प्ले ना हो। तो इस सब चीज़ों से बचने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी HTML file बनाते हैं जिसमें ऑडियो वीडियो टैग का जो मीडिया आप सोर्स लगा रहे हो, उस सारे सोर्स को और, और अपनी HTML files को एक ही जगह हम क्या कर लेते हैं, लोकेशन पे रख लेते हैं। तो ये रखना है। और मैं आपको बता दूं, अगर किसी बच्चे को ये नहीं पता चल रहा है कि पाथ कहाँ से लाना है ऑडियो वीडियो लगाने के लिए, तो आप किसी भी मीडिया पे क्लिक करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, देन प्रॉपर्टीज़ पे जाएंगे और यहाँ सिक्योरिटी दिख रहा है, यहाँ ये पाथ है, ये क्या है, ये पूरा पाथ है, ये ये पूरा पाथ दिख रहा है, इस पाथ को कॉपी कर लेंगे और अपने कोड में जाके इस तरह से आप, जैसे कि मैंने यहाँ पेस्ट किया हुआ है ये पाथ, आप पाथ को क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे कॉपी करके पेस्ट कर देंगे तो ये आपका पाथ हो जाएगा। ठीक, तो बच्चों ये था हमारा, एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसका आउटपुट हमें ये मिल रहा था, मैंने ऑडियो लगाया, वीडियो लगाया, तो इस तरह से आप लगा सकते हैं। ठीक है, तो थ्योरी आपने समझ ली, ये प्रैक्टिकल डन हो गया, ये सोर्स कोड हो गया। तो चलिए इसको ख़त्म करते हैं, फिर इसको फिनिश करते हैं यहीं पे, और फिर देखते हैं कि अब अगली क्लास में हम क्या पढ़ेंगे। तो चलिए हम प्रैक्टिकल्स वापस आ जाते हैं अपनी क्लास के अंदर।
चलिए, तो आपने देख लिया प्रैक्टिकल कैसे है हमारा, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, प्रॉपर्टीज़ के साथ एक्सप्लेन कर दिया, आपने Audio Video Tag के प्रैक्टिकल्स देख लिए होंगे, आपको I think clear होगा। तो I hope आपको ऑडियो और वीडियो टैग का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा कि HTML में आपको कैसे इंसर्ट करने हैं, कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सारी बातें आपको क्लियर होंगी। तो चलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे टेबल्स की, जो कि हमारा सेकंड टॉपिक है यूनिट 2 का, जिसमें HTML 2 का सेकंड टॉपिक HTML के अंदर टेबल्स आएगा। तो हम टेबल्स की बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में। क्लियर? तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और अपना ख्याल रखिए।